जानलेवा अटैक, उपसरपंच पर बाइक सवार बदमाशों ने किया चाकू से हमला, पिस्टल से की तीन राउंड फायरिंग। मध्य प्रदेश में सिवनी जिले में छपारा थाना अंतर्गत ग्राम चमारी में बीती रात अज्ञात बदमाशों ने ग्राम पंचायत डांगावानी के उपसरपंच पर चाकू से जानलेवा हमला कर दिया। हमले में उपसरपंच घायल हो गया। पिस्टल से तीन राउंड फायरिंग भी की है। इस मामले की शिकायत कर पुलिस ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। राधेश्याम प्रजापति के ऊपर तीन अज्ञात बाइक सवार बदमाशों ने जानलेवा हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि चमारी तहसील कार्यालय के पास उनकी बाइक रोककर चाकुओं से हमला किया गया। उपसरपंच का दोस्त सहू सरियाम बाइक चला रहा था और वह पीछे बैठे थे। इसी दौरान पीछे से एक बाइक में सवार होकर आए तीनों अज्ञात बदमाशों के मुंह में गमछा बंधा हुआ था। उन्होंने चाकुओं से हमला करना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, चाकू से वार के बाद बदमाशों ने पिस्टल निकालकर फायरिंग करनी शुरू कर दी, जिसके बाद उपसरपंच ने किसी तरह से झाड़ियों में छुपकर अपनी जान बचाई। इस मामले में छपारा पुलिस ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और चमारी गांव के बस स्टैंड के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे भी खंगाले जा रहे हैं।
पूरा परिचय क्या नाम है आपका और कैसे क्या घटना हुई?
सर, मैं डांगावानी पंचायत का उप सरपंच हूँ। ऐसे हम दो लोग चमारी गए थे, थोड़ा सा चाय वाय पी के लौट रहे थे। तभी अज्ञात तीन लोग आए, जिनको मैं पहचानता भी नहीं हूँ। रोक रोक करके और फिर इसके बाद बोलने लगे मार मार करके तो तीन बार चक्कू मारे उन्होंने, दो जगह पैर में, एक जगह साइड में। तो इतने में पिस्टल निकालने पिस्टल दो बार पिस्टल चलाए। जब पिस्टल चलाए तब मुझे मेरे को वहाँ पे पेड़ था, उसके साइड में जाके छुपना पड़ा। एक और साथी था, वहीं साइड में पुलिया थी, उस साइड उतर गया। अब पता नहीं वो कौन थे, तुरंत गाड़ी बाइक बाइक थी लौटा के और फिर
चेहरे पहचान पाए?
चेहरा थोड़ा थोड़ा पहचान जाएंगे वो, यदि दिख जाएंगे तो।
नकाब में थे क्या खुले थे?
कुछ गमछा डाले हुए थे।